Hello friends, आज का हमारा topic है CSS के अंदर transform property के अंदर next point को आज हम पढ़ने वाले हैं, जो कि हमारा scale transform, scale property क्या होते हैं, इसको detail में समझने वाले हैं, इससे पहले हमने transform rotate property क्या होते हैं, उसको समझ लिया है, rotate किसी angle के थुरू अगर हमें अपने element को घुमाना होता था, यानि की मोड़न करना है, या फिर triple करना है, या फिर four times increase करना है, तो उस condition पर हम किसका use करते हैं, CSS के अंदर transform scale property का use करते हैं, यह point आपको अच्छे से समझ में आया होगा, यहाँ पर हम एक example लेते हैं, जैसे math के अंदर आप सभी को पता होगा, जो मारी direction होती है, इसको हम y-axis बोलते थे, और इसको x-axis बोलते थे, सेम वही यहाँ पर भी रहेगा, यानि यह height हो जाएगी, and यह क्या हो जाएगी, विर्थ हो जाएगी, अब मानते हैं के कोई हमारा यहाँ पर एलिमेंट है, यह हमारा क्या है, यह हमारा यहाँ पर एक element है, जिसकी अभी height भी क्या है, 1k equal है, and width भी क्य है 1 के equal है उस condition पर मुझे क्या करना है अब इसकी size को जो set करना है मुझे transform scale अगर मैंने यहां से क्या set कर दिया transform scale को मैंने set कर दिया 0.5 तो उस condition पर क्या effect आएगा जो हमारी actual size है इसकी half हो जाएगी यानि की 1 थी 1 की size क्या हो जाएगी 0.5 हो जाएगी height की और 0.5 क्या हो जाएगी width की तो हमारा जो element display होगा उसकी size क्या हो जाएगी इसकी half होगी तो element size में क्या हो जाएगा छोटा हो जाएगा यानि इसका आधा हो जाएगा height से भी width से भी तो इस condition पर हम क्या कर सकते हैं अगर मुझे क्या करना है जो हमारा actual element है उसकी size को उसका half दिखाना है तो उस condition पे हम क्या value set करते हैं 0.5 यानि कि उसका आधा जो actual size होगी आपकी और अगर मैंने 1.5 set कर दिया तो यानि उसका डेढ़ गुना हो जाएगी यानि कि 1 थी तो इसका क्या हो जाएगी ये डेढ़ गुना increase हो जाएगी जो हमारी size होगी उसक करने पर जो हमारा due होगा कुछ इस प्रकार से में display होना चाहिए तो किस प्रकार से display होगा यहाँ पर अगर समझते हैं तो यहाँ पर अभी हमारे जो due की size है 1 1 के equal है लेकिन जैसे मैंने यहाँ से transform scale की value 2 कर दिया तो इस condition पे जो हमारा element होगा वो double हो जाएगा यानि 1 का double क् पर 1 value थी height 1 थी तो अब height क्या हो जाएगी 2 के equal हो जाएगी width भी 1 थी तो विर्थ भी क्या हो जाएगी 2 के equal हो जाएगी तो अभी तक हमारा element की size यहाँ तक थी अब इसकी double हो जाएगी यानि कि हमारा element यहाँ तक आ जाएगा इसी प्रकार से जो इसकी height थी अभी कहां तक थ लेकिन जैसे ही मैंने two set कर दिया scale वैसे इसकी height increase हो करके यहां तक आ जाएगी तो उस condition पर यह value अब two हो जाएगी यह भी क्या हो जाएगी अब जो हमारा element हमें display होगा यहां पर scale होने के बाद उसकी size क्या हो जाएगी कुछ इतनी इसकी size हो जाएगी तो इस प्रकार से जो हमा हमारा element होगा वो क्या हो जाएगा हमारे actual element का double हो जाएगा अब इसको हम क्या करने वाले हैं सबसे पहले transform property को set करके देखने वाले है transform scale property को इसको लिखने का syntax simple सा होता है आप उसकी size को क्या रखना चाहते हैं इसके अंदर आप size को put कर सकते हैं जो की height and width दोनों पर implement होगा ज सबसे पहले has उसके बाद 2 मैंने कर लिया और इसको हम transform property set करने वाले हैं to scale transform मैंने क्या set कर दिया scale set कर दिया और इसकी value अभी मैंने क्या कर दिया 0.5 दे दिया अभी जो actual height and width है मारे due की वो क्या है जो width है वो 200 pixels के equal है and जो height है वो 50 pixels के equal है अब जैसे ही मैंने transform scale को 0.5 set कर दि यानि 200 pixels है तो 100 pixels हो जाएगा and height 50 pixels की है तो यह 25 pixels की हो जाएगे इसको save करके जैसे ही page को हम refresh करेंगे यहां से मैंने page को refresh किया अब जो हमारा due है अगर inspect करें तो उसका क्या हो चुका है half हो चुका है जैसे कि यहां पर जाते हैं और second वाले due पर हम यहां पर आते हैं तो यहां अगर आप देखते हैं तो यहां पर इसकी size अब क्या हो चुकी है यहां पर उसकी half हो चुकी है यहां पर 101.46 हो चुकी है यानि 200 का यह half हो चुकी है इसी प्रकार से वहां पर 50 pixels थी तो यह क्या हो चुकी है 26 pixels के equal हो चुकी है तो इस प्रकार से आप इसको क्या कर सकते हैं य जो हमारी actual size थी अगर actual size पर उसको ले आना है तो उसकी size को अगर हम one set कर देते हैं इसकल की value one दे देते हैं तो उस condition पर जो हमारी actual size रहेगी उसी के equal रहेगी कोई change नहीं आएगा जैसे पहले था वैसे ही मारा div हो चुका है लेकिन मुझे क्या करना है इसका double करना है या फिर 1. 1.5 times इसको increase करना है तो मैंने इसका 1.5 गुना कर दिया जो हमारी size ही उसका मैंने क्या कर दिया 1.5 गुना, increase कर दिया और page को refresh करेंगे यह थोड़ा सा क्या हो चुका है यहां पर हाफ increase हो चुका है जो हमारा actual थी था उसका आधा क्या हो गया यहां पर increase हो गया है अब मुझे क्या करना है मुझे इसको double करना है यानि जो इसकी actual size थी उसका double करना है उस condition पर मैंने scale की value 2 रख दी और page को refresh किया उस condition पर क्या हुआ है हमारा जो second वाला due था उसकी size क्या हो चुकी है उसकी actual size से double हो चुकी है अगर मैं inspect करूं और उसके बाद इस पर ले आऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जोहारी width थी उसकी size 200 pixels के equal थी लेकिन अभी यहाँ पर 400 something हो चुकी है and जो उसकी height थी वो क्या थी 50 pixels के equal थी वो किसनी हो चुकी है उसकी double हो चुकी है यनि 100 के something हो चुकी है तो यह point आप यहाँ से observe कर सकते हैं इसको मैंने यहाँ से close किया अब मुझे क्या करना है अगर मुझे और ज़्यादा increase करना है triple times करना है तो उसकी value triple times increase हो जाएगी तो हमारा due की जो size होगी और ज़्यादा हो जाएगी height and width दोनों increase हो रही है लेकिन मुझे क्या करना है मैं चाहती हूँ जो मारा actual due था वही रहे यहाँ से मैंने one set कर दिया और इस page को मैंने क्या कर दिया refresh कर दिया actual यहाँ पर height and width में आ चुका है जो इसकी actual size थी लेकिन मुझे क्या करना है मैं चाहती हूँ जो इसकी height है वो कितनी हो जाए फाफ जाए जो इसकी actual यहां पर जो width है उसकी क्या हो जाए half हो जाए and जो height है वो कितनी हो जाए इसकी double हो जाए तो इसके लिए हम set करने वाले हैं तो सबसे पहले यहां पर हम लेते हैं मुझे सबसे पहले क्या set करनी है उसकी width को मुझे क्या करना है double करना है तो width के लिए मैंने 2 set कर दिया and height के लिए मैंने क्या set कर दिया 0.5 set कर दिया half set कर दिया और save क्या save करने के बाद page को refresh करेंगे तो यहां से आप देख सकते हैं कि जो हमारी width थी डियू की वो क्या हो चुकी है यहां से double हो चुकी है width के लिए मैंने 2 दिया था तो width double हो चुकी है actual width से और जो height थी वो क्या हो चुकी है और ज्यादा कम हो चुकी है लेकिन मुझे क्या करना है height को क्या करना है और ज़्यादा increase करना है तो उसको हम क्या कर सकते हैं यहां से बढ़ा सकते हैं height के लिए मैंने क्या set कर दिया यहां से मैंने 3 set कर दिया height की value और ज़्यादा क्या हो जाएगी increase हो जाएगी इस प्रकार से page को refresh किया तो यहां से height की value क्या हो चुकी है उसका triple time increase होई है जबकि width जो थी वो double ही increase होई है तो इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं इसकी value को set कर सकते हैं और यहां पर हम अगर मुझे x axis के along y axis के along इसको हम control करना चाहते हैं तो इसके लिए हम और property का use कर सकते है अगर मुझे सिर्फ इसकी width को ही क्या करना है increase करना है decrease करना है यानि scale इस पर ही implement करना है तो उसको हम किस प्रकार से implement कर सकते हैं transform scale उसके बाद हम क्या लिख देंगे x, x की value सिर्फ मुझे देनी है y की देनी है तो transform scale y set कर देंगे तो इस प्रकार से क्या हो जाएगी y axis and x axis के along वो क्या हो जाएगी increase and decrease हो जाएगी जैसे कि मैंने इसको यहां से क्या कर दिया हटा दिया और इसको मैंने save किया save करने के बाद page को एक बार हम यहां से refresh कर लेते हैं तो actually इसकी size आ गई है अब मुझे क्या करना है y axis के along यानि इसकी height को मुझे क्या करना है यहां से increase करना है increase करके मुझे क्या करना है double कर देना है तो इसको हम किस प्रकार से set करेंगे यहां से मैंने transform को use किया उसके बाद scale मैंने क्या set कर दिया y axis के along y axis के along मुझे क्या कर देना है double कर देना है height को अभी जो हमारी height है वो 50 pixels के equal है इसकी double क्या हो जाएगी 100 pixels के equal यह increase हो जाएगी अब देखना यहां पर सिर्फ height पर effect पड़ेगा विर्थ उतनी ही रहेगी तो यहां से height हमारी increase हो चुकी है विर्थ उतनी है अब मुझे इसको x axis के along यानि इसकी width को भी क्या करना है मुझे set करना है तो इसकी width को भी हम set कर सकते हैं यहां से मैंने transform property को use किया और उसके बाद scale मैंने क्या ले लिया यहां से x axis के along x axis के along इसकी हम width को control करते हैं width मुझे कितनी चाहिए इसकी width है वो मुझे 0.5 times चाहिए यानि half चाहिए जो actual width है उसकी क्या चाहिए half चाहिए actual width 200 pixels के equal है तो अब यह कितने pixels के equal हो जानी चाहिए 100 pixels के equal तो यहां से आप देख सकते हैं height तो इसकी width होई है लेकिन जो इसकी width हो है हो क्या हो चुकिए उसकी half हो चुकिए तो इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं particular axis के along भी हम इसको set कर सकते हैं यानि height and width को भी हम अपने आप से control कर सकते हैं या फिर दोनों को आप एक साथ set कर सकते हैं अगर simple सी एक value आप देते हैं तो वो दोनों पर implement हो जाएगी height and width अगर आप दो value सिर्फ देते हैं x and y axis नहीं बताते हैं तो first value जो set होती है वो width के लिए set होती है और second value y के लिए set होती है y and x axis कहने का क्या मतलब है x axis क्या होता है हमारी यह हमारी width होती है किसी भी element की width होती है y axis क्या होता है यह हमारी height होती है यानि अगर आपको high tank width को control करना है उसको क्या करना है half करना या फिर double करना त्रिपल करना है तो उस condition पर आप यहाँ पर CSS transform के अंदर scale को use करते हैं यानि transform property के अंदर आप scale को use करते हैं तो यह था आज का हमारा topic आई हो दोस्तों गर आज की information आपको अच्छी लगी हो तो please video को like क चैनल को subscribe करना और दोस्तों के पास share करना